जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग में निकली बम्पर भर्ती के बारे में। 200 से अधिक पदों पर यह भर्ती होने वाली है, जिसमें जिला दुर्ग, जिला गरियाबंद और जिला जशपुर की भर्ती के बारे में जानेंगे। तो तीनों जिलाओं की जो भर्ती प्रक्रियाएँ हैं अलग अलग है, तो मैं पूरी डिटेल तरीके से आपको बताने वाला हूँ। अगर इसमें योग्यता की बात करें दोस्तों तो जो है मिनिमम जो है आपका आठवीं पास वालों के लिए भी इसमें पोस्ट रखा गया है, ठीक है। तो नीचे लेवल के जो पद हैं उनके लिए आठवीं, वो जैसे जैसे अलग अलग पदों के लिए अलग अलग योग्यताएं दी गई है। तो पूरी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसकी भर्ती प्रक्रिया किस तरीके से होगा, वेतनमान क्या होगा, आयु सीमा क्या होगी, भर्ती पर जो है फीस कितना लगेगा, किसमें डिमांड ड्राफ्ट लगेगा दोस्तों, किसमें क्या लगेगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम सर्वप्रथम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य विभाग में निकली हुई जिला दुर्ग के लिए। तो अगर इसमें बात करें दोस्तों तो ये जो है पूरा एक दिवसीय भर्ती प्रक्रिया है, जिसमें जो है पूरी तरीके से अगर मैं बात करूं इसके तारीख की तो तारीख है दोस्तों इसमें जो है चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस को प्रातः नौ बजे से ग्यारह बजे तक स्थान जो है साइंस दुर्ग कॉलेज में जो है दोस्तों ये जो है भर्ती होने वाली है, साइंस कॉलेज दुर्ग में, ठीक है। तो ये जो इसके बात करें इंपॉर्टेंट, जिसमें जो है आपको प्रत्यक्ष रूप से वहाँ उपस्थित होकर के पंजीयन कराना होगा, जिसमें से इस पंजीयन का समय दिया गया है नौ से बजे से ग्यारह बजे तक, और जो है पात्र जो सूची प्रकाशन की जाएगी दोपहर दो बजे, और उसी तरीके से दावा पत्ती हेतु निर्धारित जो समय है दोपहर दो बजे से ढाई बजे तक, और अंतिम जो प्रक्रिया है जिसमें पात्र सूची, मेरिट सूची एवं कौशल प्रशिक्षण वो सायं चार बजे से हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें दो दोस्तों अलग अलग पदों के लिए अलग अलग जो है योग्यताओं के आधार पर इसमें पद में भर्ती होने वाली है। अगर इसको बात करूँ दोस्तों तो पूरी तरीके से इसमें जो फॉर्म दिया गया है उसको फिलअप करना होगा। देखिए मैं आपको फॉर्म इसमें दिखा देता हूँ कौन सा फॉर्म है, ये वाला फॉर्म है। तो इसका जो है फॉर्म आप डाउनलोड कर सकते हो। अगर दोस्तों फॉर्म चाहिए तो मैं नीचे टेलीग्राम जो ग्रुप है वहाँ पर इसको डाल दूंगा, तो वहाँ पर से आप इसको जरूर चेकआउट कर सकते हो, जिसमें से आपको जो है ये फॉर्म फिलअप करना होगा, ठीक है। एक ही पेज का फॉर्म है, उसके साथ ही अन्य दस्तावेज जो है आपको जमा करने होंगे, ठीक है। तो अलग अलग पद है, चलिए देख लेते हैं कौन कौन से पद पर यह जो भर्ती होने वाली है। तो पहले बात कर लेते हैं एन एम पद की भर्ती के लिए, ठीक है। कुल इसमें जो है चौदह पद दिए गए हैं, जो अनारक्षित पाँच है, अनारक्षित जो है आपका दिव्यांग के लिए एक है, अनुसूचित जाति के लिए एक है, अनुसूचित जनजाति दिव्यांग के लिए एक है, अनुसूचित जनजाति दिव्यांग के लिए दो है, ठीक है। सॉरी यहाँ पास एक है अनुसूचित जाति के लिए, ठीक है। उसी तरीके से अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दोस्तों दिव्यांग के लिए एक और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है दो पद इसमें दिया गया है। अगर इसके बात करें वेतनमान की तो वेतनमान की बात करें तो बारह हज़ार इसका जो है मासिक वेतन रखा गया है। अगर इसकी न्यूनतम अर्हताएँ की बात करें क्वालिफिकेशन एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो जो है दोस्तों इसमें जो है बारहवीं पास एवं जो है आपको मान्यता प्राप्त संस्था से ए एन एम की जो है कोर्स उत्तीर्ण होना चाहिए। छत्तीसगढ़ नर्स या फिर छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल से महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के तौर पर जीवित पंजीयन जो है अनिवार्य होना चाहिए, ठीक है। ये भी दोनों होना आपके पास आवश्यक है, ठीक है। उसी तरीके से ये सभी के लिए दोस्तों एक ही तारीख इसमें रखा गया है। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरा जो पद है जूनियर सेक्रेटरियल जो है असिस्टेंट, इसके लिए दोस्तों बारह हज़ार पेमेंट रखा गया है। और इसके जो है मान शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो मान्यता प्राप्त संस्था से बारहवीं उत्तीर्ण हो गया होना आवश्यक है और मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्था से हिंदी एवं अंग्रेजी मुद्रा लेखन जो है उसमें परीक्षा उत्तीर्ण, ठीक है, ये होना आवश्यक है। उसी तरीके से ये पदों की बात करें तो ये पूरी तरीके से एक पद है, अनारक्षित है। और उसी तरीके से बात करें तो दोस्तों सेक्रेटरियल असिस्टेंट की जो तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये मासिक वेतन है, जिसमें मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उत्तीर्ण होना चाहिए और साथ ही साथ शिक्षण संस्था से जो है एक वर्ष का डिप्लोमा या कंप्यूटर होना आवश्यक है, ठीक है। उसी तरीके से इसके पदों की बात करें तो दो पद इसमें रखा गया है, एक जो है अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है और दोस्तों एक जो अन्य अनुसूचित जनजाति है उसके बैकलॉग में ये भर्ती होने वाली है। एक बार तारीख मैं आपको बता दूँ चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस को ये भर्ती होने वाली है। अगर बात करें और भी लैब टेक्नीशियन है तो लैब टेक्नीशियन में दोस्तों आपका जो है बी एम एल टी अथवा डी एम एल टी का कोर्स होना चाहिए, पैथोलॉजी में पैरामेडिकल का कोर्स भी होना चाहिए, ठीक है। छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल में जो है आपका जो है पंजीयन होना आवश्यक है। चौदह हज़ार इसका वेतन मान रखा गया है। पदों की संख्या जो है सात है, जिसमें से चार अनारक्षित है, ठीक है। आप इसको पूरी तरीके से डिटेल देख सकते हो दोस्तों। इन पदों की जो भर्ती होने वाली है उसके लिए छब्बीस तारीख का डेट डिसाइड किया गया है, ठीक है। इसमें भी पंजीयन होगा, उसके बाद होएगा आपका लिस्ट जारी किया जाएगा, उसके आधार पर भर्ती होगा, उसमें दावा पत्ती होगा, फिर चयन सूची, उसके बाद इसमें ये सब की प्रक्रियाएँ इसमें भी होगी, ठीक है। देखिए इसमें भी जो है आपको देखने को मिलेगा चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, जिसमें हो जाएगा आपका दस हज़ार वेतनमान रखा गया है। सामान्यता प्राप्त जो है दोस्तों पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण एवं जिला रोजगार पंजीयन में आपका जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र होना चाहिए। कुल पदों की संख्या तीन है, जो है दो अनारक्षित है और एक अनुसूचित जाति के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप दोस्तों पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण वालों के लिए भी दोस्तों इसमें वैकेंसी दी हुई है। उसी तरीके से बात कर लेते हैं फिजियोथेरेपिस्ट की, तो इसमें जो है अठारह हज़ार इसका वेतनमान रखा गया है, ठीक है। और मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक फिजियोथेरेपी कोर्स में उत्तीर्ण होना चाहिए एवं जो है दोस्तों आपका जो है काउंसिल में जीवित पंजीयन होना चाहिए। कुल पदों की संख्या इसमें भी चार दिया गया है, ठीक है। ऊपर मैंने जितने बताया दोस्तों, तो ऊपर का ये जो है छः तारीख को आपको यहाँ पर जो है वेरिफिकेशन मतलब डॉक्यूमेंट्स लेकर के आपको उपस्थित होना है। उसी तरीके से बात कर लेते हैं फार्मासिस्ट इन सभी पदों के लिए दोस्तों आप जो बताने वाला हूँ वो अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस के लिए है, जिसमें से आप फार्मासिस्ट, नेत्र सहायक, नर्सिंग ऑफिसर, ठीक है। तो इन पदों पर जो है इसमें भर्ती होने की अट्ठाईस तारीख को, मैं बता रहा हूँ अभी जिला दुर्ग की, ठीक है। तो इसमें जो है पूरी तरीके से ये, ये है इसका मासिक वेतन और देख सकते हो इसके मान जो है शैक्षणिक योग्यताएं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इनको एक बार अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। सबके बारे में बताता रहूँगा तो फिर टाइम का वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं इसकी आयु सीमा की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों अठारह वर्ष से चौंसठ वर्ष लेवल जो है आ, वर्ष केवल प्रबंधित चिकित्सा पद हेतु एवं सत्तर वर्ष होना जो है चाहिए। आयु की जो है दोस्तों गणना जो है विज्ञापन वर्ष जो है एक जनवरी 2021 के अनुसार किया जाएगा। सभी पद जो है संविदा आधारित होगा, ठीक है, जिसके अंतर्गत जो है संविदा जो है मानव संसाधन नीति 2018 के अधीन है। उसी तरीके से दोस्तों आपका शारीरिक दिव्यांग हेतु आपका मतलब जो विकलांग है उनका जो है 40 प्रतिशत से अधिक जो है प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। उसी तरीके से अगर इसके बात करें दोस्तों चयन प्रक्रिया की, तो अलग अलग शैक्षणिक योग्यता आपके आधार पर एवं कौशल के आधार पर जो है अंकों को दिया जाएगा। अनुभव का अंक एवं कुल अंक यहाँ पर बताया गया है। अनुभव जो है कितना कितना का है और उसमें जो है कुल अंक भी बताया गया है, ठीक है। और इसमें देख लेते हैं और भी बहुत सारी जानकारी दी हुई है दोस्तों। जैसे क्या हो गया, अगर आवेदन की संख्या अगर जाती है, ठीक है, जैसे क्या हो गया इसमें पदों की संख्या एक से दस होने पर, ठीक है, अगर पदों की संख्या एक से दस है तो उसमें कुल विज्ञप्ति में से तो दोस्तों दस गुना फॉर्म वहाँ से लिया जाएगा स्क्रीनिंग एवं साक्षात्कार के लिए, ठीक है, जो रहेगा टॉप में, ठीक है। जैसे दो पद निकला हुआ है तो दो का दस गुना कितना हो जाएगा दोस्तों, दस दूनी सॉरी दो धाम कितना हो जाएगा बीस, तो बीस जो आवेदन है वो लिए जाएंगे। तो और जो बीस आवेदन है वो मेरिट लिस्ट के आधार पर जो ऊपर से बीस तक रहेगा उसको लिया जाएगा, जिसमें से आपका जो है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन और साथ ही साथ आपका एक्सपीरियंस, इस आधार पर जो है आपका मेरिट लिस्ट जो है तैयार हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं आवेदन में संलग्न पत्र की बात करेंगे तो दोस्तों इसमें जो है दसवीं एवं बारहवीं अंक सूची है एवं स्नातक एवं स्नातकोत्तर की सभी जो अंक सूची है, योग्यता जो है उसका काउंसिल जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र एवं जो है आपका जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, और अगर दिव्यांग है तो आपको दिव्यांग जो है उसका प्रमाण पत्र देना होगा, ठीक है। उसी तरीके से अगर आपके पास अनुभव प्रमाण पत्र है तो अनुभव प्रमाण पत्र, दावा पत्ती अगर बाद में करना चाहो तो दावा पत्र भी आप वहाँ कर सकते हो, ठीक है। तो इन पदों पर जो है आपको आसानी से फॉर्म फिलअप कर सकेंगे, ठीक है। और भी डिटेल जानकारी है आप इसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों इसमें जो बताया गया है कि इसमें बैंक ड्रॉप, ठीक है, बैंक डिमांड ड्रॉप आपको बनाना है। प्रत्येक पद के आवेदन के साथ एक निर्धारित आवेदन शुल्क राष्ट्रीय बैंक द्वारा जो है इस, इस पर, ठीक है, आपको क्या करना है, डीडी बना करके आवेदन फॉर्म भरना होगा, जिसमें जो है विकलांग है, अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति और महिला के लिए सौ रुपये, ठीक है। उसी तरीके से इसमें एक जगह दो सौ रुपये, उसी तरीके से जो दोस्तों जिसमें अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 200 और जिसमें अर्थात इसको ये बताया गया है कि जिसका जो मान है वो दो हज़ार पच्चीस हज़ार और एक का मान जो है दोस्तों पच्चीस हज़ार से अधिक जिसका वेतन मान है उनके लिए है, ठीक है। जैसे क्या हो गया, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 200 का डिमांड ड्राफ्ट, अगर आपका जिस वेतन मान में भर रहे हो अगर उसका वेतन मान अगर पच्चीस हज़ार से अधिक है तो आपके लिए डिमांड ड्राफ्ट 300 का लगेगा। उसी तरीके से अनारक्षित वालों के लिए दोस्तों 300 और जो जिनका वेतन मान जो है पच्चीस हज़ार से अधिक वाले में फॉर्म भर रहे हैं उसके लिए चार सौ का डिमांड ड्राफ्ट भरना होगा, ठीक है।
ये था दोस्तों पूरी तरीके से जानकारी। संविदा भर्ती है 21 मार्च 2022 तक के लिए दोस्तों ये जो है वैलिड रहेगा। उसके बाद फिर से नया आवेदन आने पर जो है आपके पद से ऑटोमेटिक आपको जो है निष्कासित कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यह है इसका फॉर्म। अगर आप फॉर्म फिलअप करना चाहते हो ज़रूर फॉर्म फिलअप कीजिए अगर योग्यता है तो, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं दूसरे ज़िले की, जिला गरियाबंद के स्वास्थ्य विभाग के बारे में। तो दोस्तों इसमें जो है पचहत्तर पदों से जो है भर्ती होने वाली है, जिसमें अलग अलग पदों के लिए अलग अलग योग्यताएं मांगी है। जो मैंने पिछली जो दुर्ग जिला के लिए बताया सेम वैसा ही है। पदों की संख्या बस क्या इसमें अलग है, लेकिन इसमें आवेदन करने की जो प्रक्रिया है वो भी इसमें अलग है। इसमें आप क्या कर सकते हो, स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप जो है आवेदन कर सकते हो। और जो है दोस्तों इसकी अंतिम तिथि की बात करें तो छः सॉरी तीस छः दो हज़ार इक्कीस तक फॉर्म वहाँ तक संध्या पाँच बजे तक पहुँच जाना अनिवार्य होगा। और इसकी डिटेल जानकारी आपको W W dot Gariaband dot G O V dot in पर भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें भी वही पद हैं, पूरी तरीके से आप यहाँ पास देख सकते हो, ठीक है। पंजीकृत डाक से ही भेजना है वहाँ पास जो है, अगर आप उसके बाद अगर फॉर्म वहाँ पहुँचता है तो उस पर कोई सुनवाई नहीं किया जाएगा, ठीक है। पद सेम वैसा ही है दोस्तों, और इसमें जो है पदों की जो संख्या है पूरी तरीके से अलग है, ठीक है। और इसमें भी दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, डिमांड ड्राफ्ट इसमें भी बनाना पड़ेगा, और साथ ही साथ वही डिमांड ड्राफ्ट जो मैंने बताया अभी, ठीक है, उसी तरीके से क्या क्या संलग्न करना है पूरी तरीके से सेम है। और इसकी जो भर्ती प्रक्रिया है दोस्तों, उसके आवेदन जो आप फॉर्म फिलअप करोगे, ठीक है, उसके बारे में बता देता हूँ। तो इसके लिए आवेदन जो है ये देखिए नीचे आवेदन फॉर्म है। आप इसको किस तरीके से प्राप्त कर सकोगे दोस्तों, आपको डी आपका जो है जिला गरियाबंद के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। अगर नहीं मिलता है तो कमेंट कीजिए, मैं उसको टेलीग्राम ग्रुप में भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों तीसरा जिला। तीसरा जिला है दोस्तों जशपुर जिला, जिसमें से आपको 20 पदों के लिए स्टाफ नर्स की भर्ती के लिए जो है पद इसमें दिया हुआ है, जिसमें दोस्तों स्टाफ नर्स नर्सिंग ऑफिसर के लिए दोस्तों 20 पद दिए गए हैं, जिसमें से एसटी के लिए एक तो आठ आठ पद जो है मुक्त है और महिला वर्ग के लिए चार पद जो है आरक्षित है। उसी तरीके से एससी के लिए बात करें तो एक जो पद है मुक्त है और साथ ही साथ जीरो जो इसमें पद है एससी के लिए, ठीक है। उसी तरीके से ओबीसी की बात करें तो जो है मुक्त में तीन है और आ, महिला वर्ग के लिए दोस्तों इसमें ज़ीरो है, ठीक है। तो आप इसमें मुक्त में महिलाएं भी आ सकती है, ऐसा नहीं है। और रिजर्व में कि दोस्तों आठ पोस्ट मुक्त रखा गया है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें भी यह भर सकते हो। इसमें अगर फॉर्म फिलअप करने की जो अंतिम तिथि है, ठीक है, वो है दोस्तों इसमें जो तीस एक दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें जो है फॉर्म फिलअप कर सकेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। अगर इससे संबंधित कोई भी और भी जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिए दोस्तों। जशपुर के ऑफिशियल वेबसाइट, ठीक है, आपका जो है Jashpur dot G O V dot in पर भी आप आसानी से इसमें पूरी तरीके से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए, ठीक है। इसी तरीके का वैकेंसी संबंधित जानकारी और जो है दोस्तों एजुकेशन की तैयारी इस चैनल में होती रहती है, तो चैनल के साथ जुड़े रहिए। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, टेक केयर, ऑल the best, जय हिंद।